Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे tense एंड verb form का पार्ट टू और इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स को हम देखेंगे। ये वीडियो बैंकिंग के सभी एग्जाम्स के लिए और एसएससी के सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा इंग्लिश के सभी सेक्शंस को सॉल्व करने में। पर्टिकुलरली जो स्पॉटिंग एरर का सेक्शन होता है और फिलर्स का सेक्शन होता है उसको सॉल्व करने में काफ़ी यूज़फुल ये रहेगा। तो चलिए देखते हैं। देखिए, यहाँ पर मैंने कुछ verb forms दी हैं, जैसे फ्ली एक काफ़ी इंपॉर्टेंट verb है, ये एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछा गया है। ये F L double E, flee का मतलब होता है किसी जगह से, किसी कंट्री से भाग जाना, ठीक है। तो इसकी सेकंड फॉर्म है फ्लैट और थर्ड फॉर्म है फ्लैट। फ्लिंग का मतलब होता है तेज़ी से किसी चीज़ को फे-, फेंकना या ज़ोर से किसी चीज़ को फेंकना, उसको हम बोलते हैं फ्लिंग। फ्लाई का मतलब होता है उड़ना, फ्लू इसकी सेकेंड फॉर्म है, फ्लोन इसकी थर्ड फॉर्म है। और फॉरवेयर का मतलब होता है अपने आप को रोक पाना, इसके लिए हम रिफ्रेन वर्ड भी यूज़ करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में। और फॉरबिड का मतलब है रोकना, इसके बाद फ्रॉम आता है और आईएनजी फॉर्म आती है। और फॉरसेक का मतलब है छोड़ना या त्यागना। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ब्स हैं और स्पॉटिंग एरर में, फिलर्स में ये काफ़ी फ्रिक्वेंटली यूज़ होती हैं। यहाँ पर मैंने कुछ गलत और सही सेंटेंसेस लिए हैं, इससे आपको आइडिया लगेगा कि किस तरीके से स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस को और फिलर्स के क्वेश्चन को सही करना है। The sale of alcohol is forbid here. देखिए, यहाँ पर चूंकि ये सेंटेंस पैसिव वॉइस में है, the sale of alcohol is forbidden here आपको बोलना होगा, ठीक है। The sale of alcohol is forbidden here, तो ये फॉरबिडन है, ये पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है। इसको एडजेक्टिव की तरह भी हम यूज़ करते हैं, जैसे फॉरबिडन गुड्स, मतलब ऐसे गुड्स जिसको इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करने की मनाही है, जिस पर बैन लगा हुआ है। द एथलीट्स आर फॉरबिडन, देखिए यहाँ पर फॉरबिडन के बाद हम फ्रॉम लगाएंगे और फ्रॉम के बाद आईएनजी फॉर्म लगाएंगे, तब ये सेंटेंस सही होगा। ऊपर वाला जो सेंटेंस है ये, ये गलत है। He picked up the debris and flung it away, इसकी जो, इसकी जो थर्ड फॉर्म है, आ, इसकी जो सेकंड फॉर्म है, आ, फ्लंग की, आ, फ्लिंग की फ्लंग और फ्लंग होती है, फ्लैंग नहीं होती, तो इसलिए ये यहाँ पर फ्लंग यहाँ पर सही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। और नीचे वाला सेंटेंस देखिए, in order to escape capture he fled to the mountain, ये सेंटेंस सही है। जब हम, अ, किसी जगह से भागते हैं तो हम बोलते हैं फ्ली फ्रॉम that place, और जब हम किसी जगह के लिए भागते हैं तो उसको बोलते हैं ही fled to the mountains, मतलब माउंटेन्स की तरफ वो भाग गया। तो ये सेंटेंस सही है और नीचे वाला सेंटेंस भी सही है। It is likely that the suspects, suspect होते हैं जिन पर कोई शक है, have fled, ये फ्लैट सही यूज हुआ है यहाँ पर, इसलिए करेक्ट सेंटेंस है। और नीचे वाले आप देख सकते हैं, अ, Rebecca could not forbear a smile, मतलब रेबाका एक नाम है, वो अपनी स्माइल को नहीं रोक पाई।
तो could not के बाद इसमें एस नहीं लगेगा, लेकिन यहाँ पर जो नीचे वाला सेंटेंस है, सचिन वाला जो सेंटेंस है, उसमें चूंकि ये प्रेजेंट सिंपल tense है इसलिए इसमें हमने एस का प्रयोग किया है। तो इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको सही और गलत आ, करना है। देखिए यहाँ पर मैंने कुछ और verb ली है। फ्रीज का जो सेकंड फॉर्म होगा वो फ्रोज होगा, फ्रोजन थर्ड फॉर्म है। और ये जो थर्ड फॉर्म है इसको हम एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे फ्रोजन वाटर या इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं इसको। ग्राइंड का मतलब होता है पीसना किसी चीज़ को, ग्रो का मतलब होता है बढ़ना, हैप का, हैप के कई मीनिंग्स हैं, ये ये अभी मैं आपको बताऊंगा। हेड और हेड इसके थर्ड फॉर्म है, हाइट का हेड और हिडन इसके सेकंड और थर्ड फॉर्म है। नील का मतलब होता है घुटनों के बल झुकना, और नेल्ट और नेल्ट इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म होगी। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ब्स हैं। और यहाँ पर कुछ sentences मैंने दिए हैं। Shall I grind a little black pepper over your salad. ठीक है, ग्राइंड का मतलब होता है पीसना या उसको बुरकना किसी के ऊपर, और ब्लैक पेपर का मतलब होता है काली मिर्च। ठीक है, तो इस तरह से ये sentences हैं। और ये वाला सेंटेंस देखिए, they grind the grain into flour, मतलब वो ग्रेन जो होता है, अनाज जो होता है, उसको पीसते हैं आटे में और <clears throat> आटे में बदलते हैं उसको। <clears throat> तो ये यहाँ पर sentences दिए हैं। इनटू यहाँ पर इसलिए आया है क्योंकि इसकी जो शेप है, उस इसका जो फॉर्म है वो चेंज हो जाएगा। गेहूं जो है वो आटे में चेंज होगा, तो जब कोई चीज़ ट्रांसफॉर्म होती है तो उसके लिए हम इनटू का प्रयोग करते हैं। ये वाला सेंटेंस देखिए गलत है ये sentence, I do not like to see a grow man, ठीक है, इन टीयर्स, मतलब मैं एक ग्रोन अप मैन को टीयर्स में नहीं देखता। ग्रोन मैन का मतलब होता है एक एडल्ट, तो यहाँ पर मैन एक नाउन है और ग्रोन एक एडजेक्टिव है, ग्रो एडजेक्टिव नहीं है, ग्रो verb है। तो नाउन को क्वालिफाई करने के लिए हम हमेशा verb का प्रयोग करते हैं, इसलिए नीचे वाला जो सेंटेंस है वो करेक्ट है। He hid himself behind the door, hid के बाद हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन नहीं लगाते, हिड बिना रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के लगाते हैं, इसलिए सेंटेंस सही है। और they kneel down and prayed, ठीक है, चूंकि प्रेड इसमें सेकंड फॉर्म है इसलिए नील डाउन भी इसमें सेकंड फॉर्म में आपको बोलना होगा। नील के कुछ अदर वर्ड्स हैं, जेनुफ्लेक्ट भी इसको हम बोल सकते हैं, को टाउ भी बोल सकते हैं, और मेक ओबीसेंस भी इसको हम बोलते हैं। ये तीन वर्ड और मैंने आपको बताए हैं क्योंकि ये इन वर्ड्स को पूछा गया है प्रीवियस बैंकिंग और एसएससी एग्जाम्स में। अब हम हैव की फॉर्म्स पढ़ेंगे। यहाँ पर हैव की तीन फॉर्म होती हैं। हैव फर्स्ट फॉर्म है, हैड सेकंड फॉर्म है और हैड थर्ड फॉर्म है। इसका तीन तरीके से यूज़ होता है और वो तीनों तरीके मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। इनको आप ज़रूर क्लियर करिए, अच्छे तरीके से क्लियर करिए, ये बहुत ही ज़रूरी है।
देखिए यहाँ पर देखिए I have done my work में हैव जो है एक have verb है और एक डन verb है, ठीक है। डन जो है वो मेन verb है और हैव जो है वो हेल्पिंग verb है, ठीक है। यदि आप यहाँ से हैव हटा देंगे तो आई डन माई वर्क का कोई सेंस नहीं निकलेगा। तो ये हैव जो है ये मेन verb को हेल्प कर रही है सेंटेंस बनाने में या tense क्रिएट करने में, तो इसलिए हैव यहाँ पर हेल्पिंग verb है, ठीक है। आई हैव ए कार में हैव का मतलब है केवल ओन करना उसको, तो ओनरशिप यहाँ पर ये हैव दिखा रहा है, ठीक है। Own is equal to have, तो इस तरीके से इसको बोल सकते हैं। और इस तरह के सेंटेंसेस को ग्रामर के हिसाब से हम हमेशा प्रेजेंट सिंपल tense में ही यूज़ करेंगे, इसको आईएनजी फॉर्म के साथ हम यूज़ नहीं करेंगे। जैसे यदि मैं बोलूँ कि I am having a car, तो वो सेंटेंस गलत होगा। जब पजेशन के सेंस में या ओनिंग के सेंस में हम यूज़ करेंगे तो इसको हमेशा हम प्रेजेंट सिंपल tense में ही यूज़ करेंगे, ठीक है। तो एक तो आप ये चीज़ ध्यान रखिए, ये दो चीज़ें मैंने बताई आपको। और तीसरा कॉन्सेप्ट है I have my lunch at two P M, मैं अपना लंच लेता हूँ दो बजे या खाता हूँ। तो यहाँ पर हैव का मतलब है एक्सपीरियंस करने के लिए, ये सेंस एक्सपीरियंस करने के सेंस में यूज़ हुआ है या ईट करने के सेंस में यूज़ हुआ है, तो इसलिए ये सही है। हैव का प्रयोग जब हम एक्सपीरियंस करने के सेंस में यूज़ करते हैं तो उसमें हम आईएनजी फॉर्म लगा सकते हैं, लेकिन पजेशन के केस में आईएनजी फॉर्म हम नहीं लगा सकते। ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करना है। जैसे सेंटेंस में मैं बोल सकता हूँ I am having my lunch, इसमें मैं हैविंग इसलिए बोल सकता हूँ क्योंकि मैं एक्सपीरियंस के सेंस में उसको यूज़ कर रहा हूँ, किसी चीज़ का अनुभव लेना। और जब ओनिंग के सेंस में यूज़ करेंगे तो उसमें आईएनजी फॉर्म हम नहीं लगाएंगे। जैसे यहाँ पर कुछ और सेंटेंसेस आप देखिए, I usually have a sandwich for my lunch, मतलब मैं नॉर्मली सैंडविच लेता हूँ लंच के लिए या उसको एक्सपीरियंस करता हूँ या उसको खाता हूँ, तो ये सेंटेंस सही है। I have had many problems during my journey, इसमें हैव जो है वो हेल्पिंग verb है और हैड का मतलब है फेस करना, ठीक है। तो ये हेल्पिंग verb है और ये फुल verb है, तो आई हैव हैड ये यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं, इसमें कंफ्यूज मत होइए, ठीक है। If I had had money I would have given it to you, इस तरह के सेंटेंसेस में हम आ, जो कंडीशनल सेंटेंस है एक्चुअली ये, तो कंडीशनल पार्ट में जो इफ से शुरू होता है उसमें हम हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगाते हैं और यहाँ पर हम वुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो यहाँ पर वुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगी है और यहाँ पर हैड एक्चुअली हेल्पिंग verb है और हैड मेन verb भी है, तो उसकी थर्ड फॉर्म लगी है, ठीक है। तो हैड हेल्पिंग verb है यहाँ पर और ये जो हैड है ये होने के लिए आया है। यदि मेरे पास पैसा होता तो मैंने उसको आपको दे दिया होता। तो हैड यहाँ पर हेल्पिंग verb है, एक हेल्पिंग verb है और एक आपका मेन मेन verb है, तो इसलिए ये सेंटेंस आपका सही है।
I am having a car, ये गलत है, I have a car आपको बोलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर आप पोजेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं। He is having his lunch, ये सही है क्योंकि यहाँ पर आप एक्सपीरियंस के लिए उसको यूज़ कर रहे हैं। I had three cars last year, मेरे पास तीन कार थी, कब थी? पिछले साल। तो ओनरशिप के लिए हम इसको यूज़ कर रहे हैं, तो हैव का थर्ड फॉर्म आया है इसमें और ये सही है, ठीक है। He is having a good time, यहाँ पर हम एक्सपीरियंस के लिए यूज़ कर रहे हैं हैव को और ये सेंटेंस सही है आपका। इस तरीके से इनको आपको यूज़ करना है। When I visited him yesterday he was having his bath, वो अपना बाथ ले रहा था, उसको एक्सपीरियंस कर रहा था, तो ये सेंटेंस सही है। I have many friends in the city, ये सेंटेंस सही है। I had many friends there, ये सेंटेंस सही है। You will have, आपके पास होगा, ठीक है। You will have मतलब चूंकि यहाँ पर थर्ड फॉर्म नहीं लगी है verb की, इसलिए हैव का मतलब है कि ये आ, होने के लिए यूज हो रहा है कि आपके पास कोई चीज़ होगी, फ्यूचर में कोई चीज़ होगी, तो you will have all the facilities there. She had long fair hair when she was she was a child, तो ये भी सेंटेंस आपका सही है, होने के लिए यूज हो रहा है। डिड के बाद हम हैव लगाते हैं तो ये सेंटेंस भी सही है, ठीक है। ये सेंटेंस आप पढ़ सकते हैं आराम से। इसको Mary had a baby recently, किसी के uh, जब बच्चा होता है तो उसके लिए भी हम uh, इसको यूज़ करते हैं। Have a baby का मतलब टू प्रोड्यूस अ बेबी, ठीक है। तो ये पास्ट tense में यूज़ हुआ है तो इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखिए, did you have any difficulty finding somewhere to live, did के बाद हम हैव लगाएंगे और डिफिकल्टी के बाद हम I N G form लगाएंगे, तो ये सेंटेंस सही है। I have got, I have got का मतलब मेरे पास है, ठीक है। इसको हम नॉर्मली स्पोकन इंग्लिश में यूज़ करते हैं। I have got some sandwiches, sandwiches, would you like to have one, तो ये प्रयोग भी आप देख सकते हैं इसका। यहाँ पर मैंने कुछ और verb फॉर्म दिए हैं। हर्ट की तीनों फॉर्में समान रहती हैं, हिट की तीनों फॉर्में समान रहती हैं, पुट की तीनों फॉर्में समान रहती हैं। शेड का मतलब है किसी चीज़ से छुटकारा पाना, और इसकी तीनों फॉर्म इस सेंस में एक समान होंगी। शू का मतलब है जैसे घोड़े की जो नाल होती है, पैरों में जो लगी होती है, उसको हम बोलते हैं शू, ठीक है। तो या उसको नाउन फॉर्म में भी हम यूज़ करते हैं और verb फॉर्म में भी हम यूज़ करते हैं। तो इसकी जो सेकेंड फॉर्म है और थर्ड फॉर्म है वो है शॉर्ट। नो मतलब जानना, न्यू सेकेंड फॉर्म है, नोन थर्ड फॉर्म है। लैंड का मतलब है उधार देना, बोरो का मतलब है उधार लेना, राइड का मतलब है गाड़ी पर चढ़ना। तो ये सारी थर्ड फॉर्म और सेकंड फॉर्म यहाँ पर दी हैं, इनकी मदद से आप sentences को सही कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ और sentences देखिए। They are waiting to have their horses shod. इस तरह के sentences में मतलब वो लोग इंतजार कर रहे हैं अपने हॉर्स का कि उसके हॉर्स के ऊपर शू को चढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह के sentences जिसमें हैव या गेट के साथ हम थर्ड फॉर्म verb की यूज़ करते हैं, जैसे I will get my work done, मैं अपना काम करवाऊंगा, ठीक है, ठीक है। I I will get it done, मैं इसको कर, करवाऊंगा किसी और से।
तो इस तरह के जो सेंटेंस होते हैं इसमें हैव और गेट आता है और हैव और गेट के साथ हम verb की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। They are waiting to have their horses shod, मतलब इस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं कि उनके, उनके हॉर्सेस में जो नाल होती है नीचे वो लगाई जाए। तो यहाँ पर हम गेट भी बोल सकते हैं, हैव भी बोल सकते हैं। They are waiting to have their horses shod, ये सेंटेंस सही है। If you shoe a horse you nail a horse shoe, मतलब उसमें नाल लगाना, तो ये सेंटेंस आपके सही हैं। He shed his image, image as a pushy boss, मतलब उसने अपनी पुशी बॉस की जो इमेज थी उससे छुटकारा पा लिया। शेड your clothes, किसी चीज़ से छुटकारा पाना, किसी चीज़ को हटाना या उतारना, उसके लिए हम शेड का यूज़ करते हैं। I have lend him some money, ये गलत क्यों है सेंटेंस? क्योंकि थर्ड फॉर्म जो होती है लैंड की वो लैंड होती है, तो इसलिए ये सेंटेंस आपका गलत है और ये सेंटेंस आपका सही है। चलिए आगे देखते हैं कुछ और sentences. प्रेजेंट tense यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं। प्रेजेंट tense को हम शुरू करते हैं आ, आ, इस, इस तरह के एक्शंस को बताने के लिए जो हैबिचुअल एक्शंस होते हैं। He is taking a walk every morning, गलत क्यों है? गलत इसलिए है क्योंकि ये काम जो वॉक करने का काम है ये डेली होता है, ये एक रूटीन वर्क है, तो इसलिए रूटीन वर्क जो होगा उसको हम प्रेजेंट सिंपल tense में दिखाएंगे। तो ये सेंटेंस सही है, ऊपर वाला सेंटेंस गलत इसलिए है क्योंकि रूटीन सेंटेंस को कंटिन्यूस tense में दिखाया गया है, इसलिए ये गलत है। यूनिवर्सल ट्रुथ, ये आपको पता होगा, यूनिवर्सल ट्रुथ को हम हमेशा प्रेजेंट सिंपल tense में लिखते हैं। Two and two are making four, ये गलत है। Two and two makes four इसलिए गलत है क्योंकि इसमें एस लगा दिया है, क्योंकि दो चीज़ें जब एंड से जुड़ती हैं तो वो प्लूरल verb होती है, तो इसलिए मेक्स नहीं होगा, मेक होगा। दो और दो चार होते हैं, ये यूनिवर्सल ट्रुथ है। दो और दो चार इंडिया में भी होते हैं, दो और दो चार अमेरिका में भी होते हैं, तो ये यूनिवर्सल ट्रुथ है, तो इसलिए इसको हम प्रेजेंट सिंपल tense में लिखेंगे। एक्सक्लेमेटरी जो sentences होते हैं उनको हम इस तरीके से प्रेजेंट सिंपल tense में लिखते हैं। हेयर कम्स द बस, और वो देखिए बस आ रही है। हालांकि ये कंटिन्यूस tense होता है लेकिन इसको हम एक्सप्रेस करते हैं प्रेजेंट सिंपल tense में। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सेंटेंस है। और कुछ और रूल्स देखते हैं। प्लान्ड एंड अरेंज्ड एक्शन जो होते हैं, जो फ्यूचर में होने वाले हैं, उनको हम सिंपल tense में या फ्यूचर सिंपल tense में हम बोल सकते हैं। जैसे ये sentences दिए हैं यहाँ पर। The Indian team goes to the Caribbean island next week, ये प्लान्ड एक्टिविटीज़ हैं, अरेंज्ड एक्टिविटी हैं, ठीक है। तो इसको हम इस तरह से बोलेंगे, बोल सकते हैं और ये सेंटेंस सही है। इसमें गोज भी हम लगा सकते हैं, सही है, और will go भी लगा सकते हैं, ये भी सही है। We shall go when the child will come. देखिए ये दो फ्यूचर एक्शन जब होते हैं तो इसमें जो एक्शन पहले होता है उसको हम प्रेजेंट सिंपल tense में रखते हैं।
ठीक है, इसको आप हमेशा ध्यान रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है ये। We shall go when the child comes back home, ये नीचे वाला सेंटेंस सही है, ऊपर वाला सेंटेंस गलत है। इसमें, इसमें व्हेन के स्थान पर हम कोई भी वर्ड लगा सकते हैं, इफ़ लगा सकते हैं, व्हेन लगा सकते हैं, टिल लगा सकते हैं, अनटिल लगा सकते हैं, ये सारे वर्ड लगा सकते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है, इस रूल को आप बार बार पढ़िए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रूल है। तो ये आ, सारे रूल हैं प्रेजेंट सिंपल tense के। प्रेजेंट कंटिन्यूस tense को हम कब यूज़ करते हैं? जब कोई एक्शन अभी हो रहा है या टेम्परेरीली हो रहा है। जैसे it is raining heavily today, ये सेंटेंस सही है। It rains heavily in equatorial region and hilly areas, ये सेंटेंस इसलिए सही है क्योंकि ऐसा हमेशा होता है। इक्वेटोरियल रीजन जो हैं और हिली एरिया जो हैं वहाँ पर हमेशा तेज बारिश होती है। ठीक है, अब इसी सेंटेंस को आप यदि कंटिन्यूस में लिखेंगे तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि कंटिन्यूस का मतलब है कि ऐसा अभी हो रहा है, हमेशा नहीं होता बल्कि अभी हो रहा है। इसलिए ये नीचे वाला जो सेंटेंस है ये गलत है। यहाँ पर देखिए, I am working on a project का मतलब है कि मैं अभी प्रोजेक्ट पे काम कर रहा हूँ, और I work on a project का मतलब है कि वो आपका प्रोफेशन है, उसको आप हमेशा करते हैं। तो इन दोनों में आप अंतर समझिए, ये ज़रूरी है कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। इमीडिएट फ्यूचर को दिखाने के लिए हम, हम कंटिन्यूस tense का प्रयोग करते हैं। इमीडिएट फ्यूचर जो आज, जो कल होने वाला है, जैसे he is going to the city tomorrow, तो ये सेंटेंस सही है। और डिस्टेंट फ्यूचर को आप सिंपल tense से दिखा सकते हैं, जैसे he goes to the city next week, ये दूर का फ्यूचर है, नेक्स्ट वीक की हम बात कर रहे हैं, और ऊपर वाले सेंटेंस में हम टुमारो की बात कर रहे हैं। तो इमीडिएट फ्यूचर को आप कंटिन्यूस से दिखा सकते हैं और डिस्टेंट फ्यूचर को आप कंटिन्यूस से नहीं दिखा सकते, उसको दिखाने के लिए आपको सिंपल tense का प्रयोग करना होगा। ऑब्स्टिनेट जो हैबिट्स होती हैं, जैसे कोई बच्चा है जो किसी भी काम को हमेशा करता रहता है, मना करने के बावजूद भी उस काम को करता रहता है, तो इस तरह के जो ऑब्स्टिनेट हैबिट्स होती हैं, जो जिद्दी आदतें होती हैं, उनको दिखाने के लिए हम हमेशा प्रेजेंट कंटिन्यूस tense का प्रयोग करते हैं। It is no use scolding him, he is always doing what is forbidden. उसको डांटने का कोई मतलब नहीं है, वह हमेशा वही काम करता है जिस काम के लिए उसको रोका जाता है। तो नीचे वाला सेंटेंस गलत है। और एक ये रूल है, इसमें ये सारी verb दी हुई है, इन verb को हम नॉर्मली प्रेजेंट कंटिन्यूस में यूज नहीं करते, इनको हम प्रेजेंट सिंपल tense में यूज करते हैं। Following verbs are not used in present continuous tense, क्योंकि आ, ये ऐसी verb हैं जो हमेशा होती हैं। जैसे यदि मैं बोलूँ हेट, मैं किसी से हेट करता हूँ तो हेट करता हूँ, किसी पर्टिकुलर मूवमेंट पर उससे हेट नहीं करता, क्योंकि ये एक परसेप्शन है, ये एक फीलिंग है। ठीक है, मैं किसी चीज़ को प्रेफर करता हूँ तो हमेशा करता हूँ, किसी पर्टिकुलर मूवमेंट पर नहीं करता। या मैं किसी चीज़ को ओन करता हूँ या बिलोंग करता हूँ मैं किसी चीज़ से तो हमेशा करता हूँ। तो ये इसका बेसिक, बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये आपको समझना है।
तो इन verb को आप हमेशा प्रेजेंट सिंपल tense में ही यूज़ करेंगे, कभी भी कंटिन्यूस tense में इनको यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल देखिए। The allegations, the allegation appears to be true, ऐसा लगता है कि एलिगेशन जो है वो सही है। तो अपीयर को हमने लगने के सेंस में, फील करने के सेंस में यूज़ किया है, ये सही है। और ये वाला जो सेंटेंस है the allegation is appearing to be true, ये गलत है। लेकिन नीचे वाले सेंटेंस में हमने अपीयरिंग में भी आईएनजी फॉर्म लगाया है और वो सही हो गया है। वो सही इसलिए है क्योंकि अपीयर का यहाँ पर मतलब फील होना या लगना नहीं है, बल्कि स्टेज पर आना है। He is appearing on the stage मतलब he is coming on the stage. तो यहाँ पर इस सेंस में अपीयर को प्रयोग करना सही है, ये सेंटेंस सही है, इसको आप ध्यान से पढ़िए। और I am preferring tea to coffee, मैं आई एम प्रेफरिंग टी मतलब मैं चाय को कॉफ़ी से ज़्यादा पसंद करता हूँ, और ऐसा हमेशा होता है, ठीक है, ये मेरी आदत है, ये मेरा रूटीन है, तो इसलिए इसको मैं प्रेफर वर्ड यूज़ नहीं करूँगा, I prefer tea to coffee मैं बोलूँगा, प्रेफरिंग वर्ड मैं यूज़ नहीं करूँगा। तो काफ़ी अच्छे ये कॉन्सेप्ट्स हैं। I understand what you say, ये करेक्ट है। I am hating her when she says she doesn't love me, ठीक है, तो ये सेंटेंस गलत है और नीचे वाला सेंटेंस सही है क्योंकि हेट की आप बात कर रहे हैं, परसेप्शन की, फीलिंग की या थिंकिंग की आप बात कर रहे हैं, तो इसलिए ये सेंटेंस प्रेजेंट सिंपल tense में लिखा जाएगा। I hate her when she says she doesn't love me. तो इस तरह से इनको आपको करना है। तो ये था आपका tense एंड verb form का पार्ट टू। और कैसा लगा आपको आप मुझे ज़रूर बताइएगा इन नंबर्स पर, और मेरा ईमेल आईडी भी दिया हुआ है यहाँ पर, अपना फीडबैक आप मुझे दे सकते हैं। English Advantage ग्रुप है फेसबुक पर, इसको भी आप ज़रूर ज्वाइन करें। यहाँ पर भी मैं नोटिफिकेशंस देता रहता हूँ। So thank you very much for watching this video. Thank you.